Good morning student, class tenth Hindi की क्लास में हमने कल स्टार्ट किया था विनय के पद, इसका केंद्रीय भाव समझा था, कवि परिचय तुलसीदास जी का समझा था और आपको होमवर्क में तुलसीदास जी का परिचय लिखने को दिया था, जीवन परिचय, ओके। और पहला पद जो था उसकी व्याख्या की थी। आज हम दूसरे पद की व्याख्या करेंगे। अब लो नसानी अब न नसै हो, राम कृपा भव निशा सिरानी, जागे पुनि न डसै हो। पायो नाम चारु चिंतामणि, उर करते न खसै हो। श्याम रूप सुचि रुचिर कसौटी, चित कंचन ही कसै हो। परबस जानि हास्य इन इंद्रियन, निज बस है न हसै हो। मन मधुकर पन कर तुलसी रघुपति पद कमल बसै हो। इसका अर्थ है, तुलसीदास जी कहते हैं अभी तक मैं बहुत समय बर्बाद कर चुका हूँ, पर अब नहीं करूँगा। यानी अभी तक मैं दुनियादारी ये सब में लगा हुआ था और ईश्वर की तरफ मेरा ध्यान ही नहीं था। राम की कृपा से मोह रूपी अंधकार, मेरा तेरा ये वो सब, इसका अंधकार हमारा दूर हो गया है। अब फिर से इस अंधेरे में मैं अपने आप को नहीं जाने दूंगा। अब मैंने प्रभु के नाम की रोशनी या ज्ञान प्राप्त कर लिया है, उसे कभी भी मिटने नहीं दूंगा। श्याम के रूप की आभा से अपने चित्त और मन के सभी अंधकार को दूर कर अपने मन को कंचन की तरह चमकाऊंगा। मोह माया मतलब जो इंद्रियां हैं, इन इंद्रियों के बस में मोह माया, तेरा मेरा, दुनियादारी, इनके बस में मैंने दुनिया को महत्व दिया था, पर अब इन सब के बस, अब इन सब के बस में मैं फंसूंगा नहीं और अपने आप को इन सब मोह माया से दूर रखूंगा। भंवरे की तरह प्रभु के चरण कमलों पर सदैव अपना ध्यान रखूंगा। आपको इसका भाव भी लिखना है और इस पद को भी लिखना है और इसमें आए हुए जो तत्सम और तद्भव शब्द हैं तो उनको भी लिखना है। तत्सम तद्भव की व्याख्या मैं आगे भी कर दूंगी, लेकिन आपने नाइन्थ में तत्सम और तद्भव शब्द पढ़े हुए हैं, आप एक बार प्रैक्टिस करिए, कोशिश करिए उनको लिखने की। Thank you.